Hello friends, welcome back to our channel Balraj Trading Tech. So आज की इस वीडियो में हम Nifty bank, Nifty 50, midcap Nifty इनका एनालिसिस करने वाले हैं मंडे के लिए। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं Nifty से। अभी इसने टॉप पे एक रेड कैंडल बनाई हुई है आफ्टर अ गुड रैली। अब ऊपर की साइड में उसने एक अच्छा सा रैली किया, एक अच्छा सा मोमेंटम किया, अपना प्रीवियस हाई के पास बहुत टाइम कंसोलिडेट भी किया। जब मार्केट को प्रीवियस रेजिस्टेंस को निकालना होता है या तो प्राइस कंसोलिडेट करेगी या फिर प्राइस वहाँ से डीप लेगी एंड then फिर वापस वो रिवर्सल करती है। अभी यहाँ पे प्राइस ने कंसोलिडेट किया था प्रीवियस रेजिस्टेंस एरिया में, ठीक है, रेजिस्टेंस के पास कंसोलिडेट करके ब्रेकआउट किया था। अभी क्या लगता है ये ब्रेकआउट का मोमेंट हो गया क्या? देखो, एक कंसोलिडेशन के बाद अगर मार्केट ब्रेकआउट करके ऊपर जा रहा है तो वो एटलीस्ट एक गुड रैली करता है, ठीक है। और इसने लगभग अगर, अगर हम 25,400 से माने, 25,400 से लेकर के 26,200 तक ये गया है, यानी कि कितना पॉइंट हो गया, 400 से ये ऊपर के 600 800 पॉइंट का इसने रैली किया है। अब ये थोड़ा सा तो करेक्ट करेगा, अब ये 200 से 300 पॉइंट का इसका करेक्शन चाहिए नेक्स्ट वीक में हम लोगों को। ये वीक में इसने बहुत अच्छा सा मोमेंटम किया है ऊपर की साइड में, अभी नेक्स्ट वीक में थोड़ा सा करेक्शन चाहिए, ऊपर की साइड में ही क्यों ना उसको जाना हो, लेकिन ये थोड़ा सा और यहाँ पे करेक्शन करना चाहिए एंड then फिर ये ऊपर की साइड में भागना चाहिए, आ, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट डेली एटीएच बना रहा है, एवरी वीक में हम लोगों को नया एटीएच देखने को मिल रहा है। मार्केट जब भी डाउन आता है तब कंसोलिडेट करता है एंड भाग जाता है ऊपर की साइड में, जब भी डाउन आता है तब भी ऊपर की साइड में चला जाता है, जब डाउन आता है तो ऊपर की साइड में चला जा रहा है। अब एक यहाँ पे देखो कितना अच्छा रैली किया था, गुड रैली किया था ना, जहाँ पे थोड़ा डीप हुआ उसका रैली बहुत बड़ा हुआ, ठीक है, इसका रैली क्या हुआ बहुत बड़ा हुआ। अभी इस इतने बड़े रैली के बाद थोड़ा डीप करना ही चाहिए, थोड़ा डीप ये लेगा नेक्स्ट वीक में एंड then फिर ऊपर की साइड के लिए इसको हम फिर से सोचेंगे। जैसे मैंने लास्ट वीक में कुछ पॉइंट्स आपके साथ में डिस्कस किए थे, weekly analysis वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट गया था आप लोगों के लिए, बिकॉज उसमें मैंने आपको पहले ही अलर्ट कर दिया था कि 2-3 दिन साइडवेज रहेंगे एंड एक आध दो दिन ट्रेंडिंग रहेंगे। सो, इसमें क्या हुआ, ज़्यादातर पूरा वीक ही ख़राब गया, ठीक है, 2-3 दिन 5 दिन में से 2-3 दिन ही नहीं सिर्फ, बिकॉज 3 दिन तो साइडवेज थे और थर्सडे के एंडिंग में Nifty के एक्सपायरी पे, मंथली एक्सपायरी पे लास्ट टाइमिंग पे वो ऊपर चला गया, सो उसका कोई वैल्यू बना नहीं। उसके बाद में फ्राइडे के दिन भी इतना कुछ खास मोमेंटम बाकी इसमें आया नहीं sensex में, Nifty में, बस Banknifty ने सपोर्ट को तोड़ के थोड़ा सा डाउन साइड का मोमेंटम अच्छा किया था, वो भी वन वे वाला किया था, इसलिए उसको मैं अच्छा बोलती हूँ, ठीक है। मतलब ऐसा लास्ट वीक हमारा गया है। सो मैं नेक्स्ट वीक में थोड़ा ट्रेंडिंग वीक एक्सपेक्ट करती हूँ, बिकॉज ये वीक साइडवेज ज़्यादा गया और नेक्स्ट वीक में मैं एक्सपेक्ट करूँगी कि मार्केट थोड़ा सा गुड मूवमेंट हम लोगों को दिखाए, ठीक है। आ, हाँ, उसमें भी एक आध दो दिन ज़रूर साइडवेज मिलेंगे हम लोगों को, लेकिन ज़्यादातर चांसेस रहेंगे कि मार्केट उस नेक्स्ट वीक में थोड़ा डाउन भी आए, थोड़ा करेक्ट भी करे, बेस भी बनाए एंड उसके बाद वापस वो ऊपर की साइड में भी जाए, ये एक्सपेक्ट रहेगा नेक्स्ट वीक में। अभी थोड़ा सा करेक्शन मार्केट में आना चाहिए, थोड़ा करेक्शन 200-300 पॉइंट का Nifty का इस वीक में करेक्शन आना चाहिए। अगर हम उसका वीकली का भी कैंडल देखते तो वीकली की कैंडल में भी हम लोगों को दिख रहा है कि इसने तीन कैंडल अब हो चुकी है इसकी ग्रीन। देखो एक दो तीन, तीन कैंडल जब हो जाती है मार्केट थोड़ा डीप लेता है, इसमें टाइम लग गया इस वीक में, और उसके बाद वो नीचे गया भी था, वापस उसी वीक में रिवर उसने रिवर्स भी किया था। एक दो तीन, तीन में के बाद मार्केट थोड़ा नीचे आता है, ठीक है। यहाँ पे भी एक दो, तीसरे में ही नीचे आ गया था ये, यहाँ पे भी एक दो तीन, उसके बाद उसने थोड़ा डाउन किया था। सो यहाँ पे भी एक आ, मैं एक्सपेक्ट करूँगी कि इतना अच्छा रैली अगर उसका हुआ है सो उसका थोड़ा सा करेक्ट हम करेक्शन हम लोगों को चाहिए ई वीक में, थोड़ा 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 ज़्यादा नहीं, थोड़ा करेक्शन इसको करना चाहिए, because market बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ में है, बहुत ज़्यादा बुलिश है। एवरी डीप पे मार्केट ऊपर की साइड में ही भाग रहा है। ये वीकली का चार्ट है, इसमें आप ऑब्जर्व कर सकते हो कि कंटिन्यू मार्केट क्या है ऊपर की साइड में जाता जा रहा है, जाता जा रहा है, ठीक है। सो अभी एक थोड़ा सा डीप होगा ना तो फिर मार्केट में और स्ट्रेंथ आ जाएगी ऊपर की साइड में भागने में। पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर अगर हम देखते हैं और मंडे के मंडे को क्या लगता है, फिर मंडे के दिन के लिए हम क्या सोच सकते हैं। देखो अब तक तो मार्केट बेस के ऊपर हायर बेस बना के जा रहा था, यहाँ पे हायर बेस उसने बनाए हुए थे, ठीक है, और उसके बाद वो अभी ऊपर की साइड में जा रहा है कंटिन्यूसली। यहाँ पे भी रेंज का कंसोलिडेशन किया एंड फिर वो वापस ऊपर की साइड में भाग गया। सो अभी क्या बोलती हूँ मैं कि इसको थोड़ा सा नीचे आ जाना चाहिए, twenty five thousand nine hundred इसके आसपास, twenty five thousand seven hundred इसके आसपास तक इसको आना चाहिए। Twenty five thousand seven hundred तो एक्सपेक्ट कर ही लेंगे Nifty के लिए कि इस वीक में यहाँ आके बॉटम बनाए, बेस बनाए एंड वापस यहाँ से फिर ये रिवर्सल करता है तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा तो डीप मार्केट को बनता है नेक्स्ट वीक में एक डीप, और उसके बाद नेक्स्ट वीक में ही अगर अच्छा रहा पूरा वीक तो फिर मार्केट उसी वीक में रिवर्सल भी कर सकता है। मंडे का दिन थोड़ा सा साइडवेज जा सकता है। मंडे के दिन पे क्या होता है आ, कि आ, इतना ज़्यादा वोलेटिलिटी हम लोगों को नहीं देखने को मिलता। मंडे एंड फ्राइडे को न्यू कॉन्ट्रैक्ट्स भी रहते हैं, प्रीमियम भी बहुत महंगे रहते हैं, आ, तो उस टाइमिंग पर हम लोगों को इतना ज़्यादा हाई मोमेंटम देखने को नहीं मिलता है। लेकिन ट्यूसडे, वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे इन चार दिनों में हम एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट कुछ ना कुछ अच्छा मोमेंटम हम लोगों को दिखाए, ठीक है। ये बात हो गई Nifty के बारे में। अभी Nifty के बारे में मैं ज़्यादा ऊपर की साइड में नहीं सोचा, मैंने थोड़ा डीप के बारे में सोचा। अगर मार्केट थोड़ा डीप ले लेगा एंड then ऊपर की साइड के लिए रेडी हो जाएगा वापस से, तो हम ऊपर की साइड के लिए सोचेंगे जब वो बेसिस बनाना स्टार्ट कर देगा तो फिर थोड़ा डीप लेने के बाद वापस ये ऊपर की साइड के लिए रेडी हो जाएगा, ठीक है। सो इतना मुझे एक्सपेक्टेड है, जो लेवल्स मैंने बोले वहाँ तक आने का मुझे एक्सपेक्टेशन है। अभी Nifty बैंक का ही देख लो, Nifty बैंक ने भी एक डीप किया था। ये Nifty बैंक का वीकली का चार्ट है। Nifty बैंक के वीक के चार्ट में एक शूटिंग स्टार कैंडल यहाँ पे बनाई है उसने, ठीक है। शूटिंग स्टार कैंडल बनाई है तो थोड़ा तो इसको नीचे इसको भी आना चाहिए। यहाँ से ये जा रहा है लगभग, यहाँ से ये जा रहा है, इतना ये गया है, प्रीवियस हाई को भी निकाल दिया। अभी थोड़ा ये डीप भी बना ले, फिफ्टी थ्री थाउजेंड के आसपास तक इसको भी एक डीप बनाना चाहिए, लगभग आठ सौ पॉइंट के आसपास तक का एक डाउन मूवमेंट होना चाहिए नेक्स्ट वीक में, और उसके बाद वापस वो बुलिश में चला जाए तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
इसका डे का चार्ट हम देखते हैं। डे के चार्ट के ऊपर अभी हम लोगों को एक चीज़ नज़र आ रही है कि इसने ब्रेकआउट फेल किया है, ठीक है। यहाँ पे इसने एक ट्वीज़र टॉप भी बनाया हुआ है, ये भी बोल सकते हैं, बियरिश इंगल्फिंग बनाई है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कंसोलिडेशन यहाँ पे चल रहा था और कंसोलिडेशन के बाद ग्रीन कलर के कैंडल का ब्रेकआउट हुआ, लेकिन ब्रेकआउट को क्या कर दिया, फेल कर दिया। रेड कैंडल आके ब्रेकआउट को फेल कर दिया। जनरली इतना तीन चार कैंडल आ जाता है एंड उसके बाद अगर मार्केट ब्रेकआउट कर रहा है ना तो वो ऑब्वियसली फेल होने के चांसेस बहुत हाई रहते हैं, नाइन्टी परसेंट चांसेस हाई रहते हैं कि Nifty बैंक ये ब्रेकआउट फेल करे, because वो कंटिन्यूसली भाग रहा है, वो इतना भागता नहीं है, ठीक है। एंड भागा है तो समझ जाओ कुछ ना कुछ गड़बड़ है। सो ऐसी जगह पे भरोसा नहीं करते। सो इसने वापस यहाँ पे एक रेड कैंडल क्लोज कर दिया। अभी इसको मैं चाहती हूँ कि एटलीस्ट प्रीवियस हाई को भी रिटेस्ट करने का बोलता है ना ये, तब भी इसको fifty fifty three thousand three hundred fifty five इतना तो आना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा इसके भी नीचे आता है प्राइस तो फिर वेल एंड गुड हो जाएगा, प्राइस फिर यहाँ तक आ जाएगा fifty two thousand eight hundred के आसपास तक प्राइस आ जाएगा। मुझे लगता है कि या तो fifty two thousand eight hundred के पास आएगा या फिर fifty three thousand three hundred के आसपास नेक्स्ट वीक में हम लोगों को ये देखने को मिल जाएगा। थोड़ा डीप ज़रूरी है, ठीक है। एंड यहाँ पे ही साइडवेज अगर हो गया, ऐसा तो होगा नहीं आई थिंक, बिकॉज ब्रेकआउट को फेल किया तो थोड़ा तो डीप लेगा ये, लेकिन यहाँ पे ही साइडवेज हो गया तो फिर हम लोगों को काफ़ी टाइम वेट करना पड़ेगा, दो तीन दिन वेट करना पड़ेगा, ठीक है। जितना जल्दी ये नीचे आ जाएगा, सपोर्ट ले लेगा, उतना सही मोमेंटम हम लोगों को जल्दी देखने को मिल जाएगा। पंद्रह मिनट के चार्ट में भी देखते हैं तो लास्ट टाइमिंग पे, लास्ट दिन पे बहुत अच्छा सा इसने एक डाउन साइड का मोमेंटम कर दिया था, बिकॉज ओवरऑल पूरा वीक खराब जाने के बाद में एक मोमेंटम किया वो ठीक था उसका, ठीक है। अभी इसके चार्ट के ऊपर देखते हैं तो इसके चार्ट के ऊपर सिंपल उसने एक बेयरिश price action बनाया था। पहले तो रेड कैंडल के हाई को निकाला ही नहीं, उसी के अंदर ये टाइम पास कर रहा था और उसके बाद इसने पहली कैंडल के लो को इसको थोड़ा सा ब्रेक कर दिया था एंड उसके बाद वो एक रेंज बना रहा था, जो कि जो रेंज थी वो रेंज ही उसकी बेयरिश रेंज चल रही थी, ठीक है, बिकॉज हाई को उसने कभी निकाला ही नहीं था और यहाँ पे थोड़ा ब्रेकडाउन करके उसी जगह को ये बार बार रिटेस्ट कर रहा था। सो रेंज का जब इसने ब्रेकडाउन किया, ठीक है, रेंज का जब इसने ये वाली कैंडल ने ब्रेकडाउन किया तो उसके बाद वन वे मस्त नीचे आ गया, वन वे नीचे आ गया ये, ठीक है। एंड uh, चलो ठीक है, अभी इसका वही चांसेस है कि थोड़ा ये भी नीचे आ जाए। अभी भी जो रेंज में क्लोज किया वो रेंज क्या उसका बुलिश नहीं है, अभी भी वो बेयरिश रेंज के अंदर है। सो एक्सपेक्टिंग कि जहाँ से ये भागा था, जहाँ से स्ट्रांगली बायर्स आए हुए थे, उस एरिया के पास एक बार ये आ जाए fifty three thousand three hundred seventy seven या आसपास अगर ये आ जाता है तो यहाँ से बायर्स पे ज़्यादा अच्छे से इंटरेस्टेड रहेंगे एंड ये एरिया मुझे लगता है कि ज़्यादा सेफ रहेगा अगेन बाइंग जोन के लिए, ठीक है। बात करते हैं Nifty Midcap की। Nifty Midcap को तो कब से ही उम्मीद है कि अपना चार सौ के हाई के पास जाना चाहिए, थर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड के पास इसको जाना चाहिए। जब ये यहाँ कहीं पे था तब से मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ कि ये हाई तक जाना चाहिए या फिर ये हाई को भी उसको निकालना चाहिए, ठीक है। सब कुछ अच्छा रहा तो यह हाई को भी निकाल जाएगा, नहीं तो फिर चार सौ से वापस ये रेजिस्टेंस लेगा। अभी मैंने यहाँ से ये डिस्कशन क्यों किया था, देखो आजकल इसका ऐसा ही कैंडल बनता है जब ये नीचे आता है, बहुत फटाक से जब नीचे आता है तो रेड कैंडल से ही वो ऊपर की साइड में भागना स्टार्ट करता है। यहाँ पे भी एक ही ग्रीन हैमर था, वो भी बहुत टॉप पे था, फिर भी मार्केट ने एक रैली किया था midcap ने। सो, वही मैंने यहाँ पे भी देखा कि एक डीप उसका हो चुका है, तो अभी ये वापस अपसाइड के लिए जाने के लिए रेडी रहेगा। हाँ, उसमें बीच में बहुत सारे कांड किए, नीचे आया फिर ऊपर जाके क्लोज किया, डाउन साइड वालों को ट्रैप किया, एस एल हंटिंग किया, एवरीथिंग midcap ने ट्राई किया। एंड then उसके बाद midcap अभी रिवर्सल लिया है, तो 13,400 का उसके पास एक लेवल रहेगा, 13,411 का। यहाँ तक इसका एक्सपेक्टेड टारगेट है नेक्स्ट वीक के लिए 411 का। एक न्यू एटीएच हाई के पास जाने की कोशिश करेगा एंड वहाँ से अगर रेजिस्टेंस ले लिया तो वो रेजिस्टेंस हो जाएगा फिर से एक नया एटीएच का लेवल। एंड ब्रेकआउट अगर कर देता है तो फिर फाइव हंड्रेड पाँच सौ पचपन तक हम लोगों को इसमें मोमेंटम देखने को मिल सकती है। लास्ट वीक में एक रेड बनी थी, वापस इस वीक में ग्रीन बन गई। जैसे लास्ट वीक में हमने डिस्कस किया था कि red green red green pattern चल रहा है, तो नेक्स्ट वीक में भी ग्रीन बनने के चांसेस है। सो इस वीक में भी ग्रीन कैंडल इसने बनाई है, ठीक है। 400 का ब्रेकआउट अगर आता है तो अपसाइड में और मोमेंटम होगा, नहीं तो रेजिस्टेंस ले लिया तो फिर इस रेंज से देखना पड़ेगा कि ये रेंज जो है midcap का, जिसके अंदर midcap कंसोलिडेट कर रहा है, midcap एक रेंज के अंदर चल रहा है, एक दो तीन चार पाँच वीक हो गए कि एक रेंज के अंदर चल रहा है। इस रेंज का ब्रेकआउट होगा ऊपर की साइड में तो अप साइड में जाएगा, ब्रेकडाउन होगा तो नीचे की साइड में ही आएगा, ठीक है। ऐसा इसका चांसेस मुझे नज़र आ रहा है। अभी देखना पड़ेगा नेक्स्ट वीक में ब्रेकआउट करता है या ब्रेकडाउन करता है, जो भी वो करेगा, ठीक है, उस साइड में उसका रैली आने का चांसेस। जब से midcap आया है, midcap आया था 2022 में, ठीक है, उसके बाद से वो कंटिन्यूस डीप लगाने के बाद कंटिन्यूस ऊपर ही जा रहा है, ठीक है, कंटिन्यूस ऊपर गया, छोटे छोटे डीप्स लिए बस उसने। अभी वापस उसका एक डीप बन जाता है तो भी चलेगा, ठीक है। कभी कभी क्या होता है ब्रेकआउट्स भी फेल हो जाते हैं, ब्रेकआउट भी फेल हो जाते हैं, तो इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। पंद्रह मिनट में भी मार्केट नीचे आता है midcap, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाता है, वापस ऊपर चला जाता है। सो अभी ऑल टाइम हाई थोड़ा ही उसके लिए बाकी है, तो चार सौ तक एक्सपेक्ट करेंगे। हाई के पास में रेंज बनी है, रेंज का ब्रेकआउट करने के चांसेस है एंड ब्रेकआउट करता है तो 13,411 तक ये जा सकता है। बाकी आपको एनालिसिस कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाँ, एंड लाइक करना ना भूलें, अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस, जय हिंद, राधे राधे।